हाय फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे कि इस तरह का टेक्सचर कैसे बनाए जाते हैं। तो ध्यान से देखिए, एक प्रकार का इल्यूशन है। जब भी इस तरह का कोई डिजाइन हम बनाएंगे तो हमारा आंख का धोखा बन जाता है इस डिजाइन में। कोई भी डिजाइन का एक पैटर्न होता है और ध्यान से अगर आपका दिमाग वो पैटर्न अगर समझ ले, पढ़ ले, तो ये डिजाइन बनाना बहुत ही इजी होता है। तो जब भी कोई डिजाइन आप बनाएंगे, आप ये पैटर्न देख के धोखा मत खा जाइए। आप एक बात देख लीजिए, इधर से इधर तक एक हाफ राउंड है, इधर से इधर तक एक हाफ राउंड है, बीच में इधर एक हाफ राउंड है और उसके बीच में ये टुकड़ा काट दिया है। तो इसको कैसे बनाते हैं मैं दिखाता हूँ इजी प्रोसेस में। सबसे पहले Artcam आर्ट को खोल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो इमेज है इसको मैं इसके ऊपर छोड़ देता हूँ और इमेज साइज इंची में ले रहा हूँ। सपोज इसको मैं 26 इंच ले रहा हूँ तो हाइट उसी हिसाब से इधर बन जाएगा। अगर मैं 24 लूँ तो उस हिसाब से ये एस्पेक्ट रेशियो के साथ हाइट बनेगा। फिर इसे मैं मिलीमीटर में कन्वर्ट करके ओके कर देता हूँ। फिर फुल स्क्रीन करता हूँ और कोई भी डिजाइन बनाने से पहले सबसे पहले विंडोज टाइल वर्टिकली दोनों व्यू हम देखेंगे और फाइल सेव एज। डिजाइन बनाने से पहले हम उसको सेव कर लेंगे। अभी 2D view को फुल स्क्रीन कर लेता हूँ और ये वाला ड्राइंग करेंगे। ड्राइंग करने से पहले पॉलीलाइन टूल सिलेक्ट करके कंट्रोल प्रेस करके एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फिर राइट क्लिक करके उसको क्लियर कर देंगे। अभी इसको सिलेक्ट करके F9 press करेंगे तो ये पेज के मिडिल में रह गया। अभी हमें क्या करना पड़ेगा देख लीजिए, ऐसा एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ कर लिया, F9 press करके इसको मैं पेज के मिडिल में रख रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए इधर से एक बनेगा और बाकी इधर से दूसरी तरफ बनेगा। तो वो कैसे करेंगे, इसी को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल we एक कॉपी कर लेंगे। फिर शिफ्ट प्रेस करके लेफ्ट अलाइनमेंट कर देंगे, ठीक है। और इसी को मैं मिरर वेक्टर के जरिए से लेफ्ट में एक डुप्लीकेट बना लेंगे। अभी हमें क्या करना पड़ेगा, क्रॉस सेक्शन। तो इधर ऐसे पकड़ के गाइडलाइन को ये आर्क टूल सिलेक्ट करके एक क्रॉस सेक्शन हम बना लेंगे ऐसा।
और कितना एम एम हाइट हम देना चाहते हैं उतना हाइट हम इधर लिख देंगे। सपोज मैं चाह रहा हूँ कि 25 एम एम हाइट में ये बने, तो ऐसे 25 एम एम हाइट बना लेंगे। फिर इसको आर प्रेस कर देंगे, ठीक है। अभी इस तरह का ड्राइंग हमें कर लेना पड़ेगा। तो ये जो आर्क बने हैं क्रॉस सेक्शन के लिए, इसको इधर रख देते हैं और ये जो ड्राइंग है इसको कर लेते हैं। देखिए इधर एस प्रेस करेंगे, ये वाला जगह पे ऐसे कर देते हैं, इधर थोड़ा ऐसे कर देते हैं और दोनों हाइट बराबर के है कि नहीं ये देख लेते हैं। देखिए इसको ऊपर उठा देंगे, कीबोर्ड में जो एरो की होता है वो यूज करके उठा देंगे। फिर इसी को सिलेक्ट करके लेफ्ट के तरफ एक कॉपी कर लेते हैं और इसको सिलेक्ट करके राइट के तरफ एक कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। फिर ये दोनों को राइट क्लिक करके ज्वाइन कर देंगे, इधर भी राइट क्लिक करके ज्वाइन कर देंगे। फिर ये नोट एडिटर लेके इसको स्मूथ कर देंगे एस प्रेस करके, ठीक है। थोड़ा सा मॉडिफाई करना है, हल्का सा लेफ्ट एरो ऐसे, इधर भी, बस। अभी क्या करेंगे, इसी को सिलेक्ट करके हम मिरर कर लेंगे, ठीक है। फिर इस पोजीशन को हम नीचे की तरफ ऐसे रख देंगे। तो इसको बाद में हम यूज कर लेते हैं, पहले थ्री डी को बना लेते हैं। तो मॉडल में जाके एडजस्ट रिजोल्यूशन, जब भी कोई डिजाइन आप बनाएंगे रिजोल्यूशन बहुत ही अहम रोल अदा करते हैं, तो इसमें रिजोल्यूशन 2000 से ऊपर रख दीजिएगा, अप्लाई यस। अभी कंट्रोल एस प्रेस करके एक बार सेव कर लेंगे, ठीक है। फिर विंडोज में जाके टाइल वर्टिकली देखिए। तो पहले हम क्या करेंगे, सेंटर में जो है इसको लेफ्ट साइड में एक कॉपी कर लेंगे एक बार ऐसे, और इधर में जो है इसको सेंटर में, इसको राइट साइड में कॉपी कर लेते हैं। तो ये जो कॉपी किए हैं ये वाला, इसको और इसको अलग काट कर लेते हैं, कंट्रोल एक्स काट करके ऊपर का लेयर में रख देते हैं, वेक्टर का लेयर में, कंट्रोल we, ये इधर रख देते हैं। ठीक है, अब इसको बंद करके नीचे वाला लेते हैं। नीचे वाले में क्या करेंगे, नोड एडिटर सिलेक्ट करके इधर आर प्रेस कर देंगे, नीचे भी आर प्रेस कर देंगे, इधर भी इसको आर प्रेस कर देंगे, इधर भी इसको आर प्रेस कर देंगे, इधर भी आर, इधर भी आर। अभी देखिए ये दोनों लाइन सिलेक्ट करेंगे, करने के बाद टूल स्वीप में जाएंगे, ए और बी सेम साइड में रहेगा। फिर ये क्रॉस सेक्शन को ऐड कर देंगे और इधर हाइट जितना हम देना चाहते हैं हाईएस्ट कैलकुलेट कर लेंगे। देखिए ये हो गया। फिर क्या करना है, इधर का सिलेक्ट ए और बी ठीक करके हाईएस्ट, अभी इधर का सिलेक्ट ए और बी ठीक है, कैलकुलेट। ये बन गया। अभी क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे और ये दोनों को खाली कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी, नीचे वाला वेक्टर लेयर बंद करके ऊपर का खोल देंगे, फिर कंट्रोल we करके इधर पेस्ट कर देंगे। अब इधर नोड एडिटर लेके इधर आर प्रेस करेंगे, इधर भी आर प्रेस करेंगे, इसको भी सिलेक्ट करके आर, इसको भी आर, फिर सिलेक्ट टूल सिलेक्ट कर लेंगे। लेने के बाद ये दोनों को ऐसे सिलेक्ट करेंगे, करके टू रेल स्वीप में जाएंगे, ये और भी सेम साइड में होगा, क्रॉस सेक्शन ऐड कर देंगे, हाइट भी इधर ऐड कर देंगे। वो क्या है, नया लेयर लेंगे, जब भी ये काम करेंगे नया लेयर लेके इधर मार्ज ही कर देंगे, नीचे वाला लेयर को बंद करके। ठीक है, अभी ठीक है। तो ये नया लेयर में इसको बना लेंगे, फिर दूसरे को, ठीक है, फिर ये वाला सिलेक्ट, ये और भी सेम साइड में होगा, कैलकुलेट।
अभी देखिए, अभी हमें इल्यूशन क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी इसको खाली कॉपी कर लेते हैं, ये दोनों को कंट्रोल सी, सब वेक्टर वाला लेयर बंद करके नया एक लेयर लेते हैं, कंट्रोल we. अच्छा अभी देखिए, अभी पहले क्या होगा, इतना सा दिख जाएगा, इतना सा दिखेगा। तो इसको और इसको, इस लेयर को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और ये दोनों को मैं ज्वाइन कर लेता हूँ, स्ट्रेट जॉइंट, ठीक है। तो ये वाला लेयर, मतलब ये वाला लेयर में ये दिखेगा, बाकी उठ जाएगा। तो इसको कॉपी कर लेता हूँ, control C control V, sorry ये कॉपी नहीं हुआ, इसको कॉपी करना पड़ेगा। कंट्रोल सी कंट्रोल we, ये कॉपी हो गया, इसको ऊपर ले जाएंगे, फिर कंट्रोल सी कंट्रोल we, तीनों को सिलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा गाइड लेयर को हटा देते हैं, इसको पकड़ के ऊपर छोड़ देंगे, ठीक है। ये तीनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कंट्रोल we नीचे की तरफ ले जाएंगे, ऐसा रख दिया। तो ये जगह छोड़ के बाकी सब डिलीट हो जाएगा। शिफ्ट प्रेस करके सिलेक्ट कर लिया, तो इतना सा जगह ये वाला दिखेगा। तो हम क्या करेंगे, ये लेयर को, ये वाला लेयर को जीरो रेस्ट कर देंगे। शेप एडिटर में जाके जीरो रेस्ट, ठीक है। तो देखिए इस तरह का दिख रहा है। अभी नीचे वाला लेयर को खोल के इतना सा जगह को हम जीरो कर देंगे नीचे वाला लेयर में। शेप एडिटर में जाके जीरो, देखा। अभी देखिए इस तरह का देखने वाला डिजाइन बन गया है, समझ गए। तो ये डिजाइन बनाना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इजी है, पर ये एक तरह का इल्यूशन है। इसको आप अगर समझ गए तो आसानी से इसको आप बना पाएंगे। तो ये मैंने आर्ट में बनाया, आप चाहे तो दूसरा भी वर्जन में इसको बना सकते हैं, प्रोसेस एक ही है। Thank you friends, best of luck.